नमस्कार साथियों, आज एक और खास जानकारी लेकर के, ये वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। अभी क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, हम सब लोग घर से ही काम कर रहे हैं, आप लोग भी घर पर ही होंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सुरक्षित होंगे। अपना ध्यान रखिएगा, लॉकडाउन का पालन करिएगा, जितना हो सके कम से कम बाहर निकलिए, परिवार के साथ समय बिताइए, नया सीखने पर, अपनी नॉलेज इंप्रूव करने पर टाइम दीजिए। कई साथियों ने जब हमने वीडियो डाली thirty plus career options in politics, तो कई साथियों ने कहा कि सर आ, मैं राजनीति में करियर तो बनाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे बहुत सारे डाउट्स हैं, मेरे बहुत सारे सवाल हैं, मैं उन सवालों के जवाब चाहता हूँ। कई लोगों ने कमेंट्स में भी लिखा, लगभग सौ से ज़्यादा कमेंट उस वीडियो पर आए, और भी रेगुलरली हमें व्हाट्सएप पर मैसेजेस आते रहते हैं, रेगुलरली लोग सवाल पूछते हैं, हम लोग भी काउंसलिंग कर रहे हैं, कई साथियों से पर्सनली वन टू वन बात भी हुई है। तो हमारा काउंसलिंग का चार्ज रहता था और लोग चाह कर भी बात नहीं कर पाते थे, क्योंकि लॉकडाउन का समय है, लोगों को समस्याएं आ रही हैं, तो मुझे लगा कि नहीं, लोगों से बात करनी चाहिए। तो अब जब अपनी टीम से डिस्कस किया तो टीम ने सजेशन दिया कि हम काउंसलिंग को फ्री कर देते हैं। तो अभी इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से हमने तय किया है कि किसी भी व्यक्ति को अगर राजनीतिक काउंसलिंग चाहिए होगी तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट काउंसलिंग दी जाएगी। पाँच, दस, पंद्रह मिनट का समय उसको चाहिए अपने सवाल पूछने के लिए, डाउट क्लियर करने के लिए, तो उसको फ्री दिया जाएगा। अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाएंगे तो मेरी टीम के नंबर मिल जाएंगे, अलग-अलग राज्यों के टीम के नंबर भी मिल जाएंगे, और जो मेन टीम है जो मुझसे डायरेक्ट बात आपकी करा सकती है उनके नंबर मिल जाएंगे। आप उनसे बात करिएगा, उनके सामने अपनी बात रखिएगा, और फिर वो उन्हें लगेगा कि वो खुद सॉल्व कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम तो ज़रूर सॉल्व करेंगे, क्योंकि वो सब राजनीति के विद्यार्थी हैं, एक्सपर्ट हैं, पूरी टीम है। बट फिर भी अगर आपको मुझसे ही बात करनी हो तो आप उनको रिकमेंड कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो आप, आप मुझसे बात करना चाहते हैं किसी सवाल पर, तो वो ज़रूर आपसे मेरी बात करा देंगे। तो ये फ्री काउंसलिंग मिल जाएगा आपको, पाँच, दस, पंद्रह मिनट का समय काफ़ी होता है किसी भी एक या दो सवाल के जवाब देने के लिए। आ, क्योंकि राजनीति का विद्यार्थी हूं तो मैं जानता हूं कि आचार्य चाणक्य भी कहते हैं कि काम की बात तो पाँच दस मिनट में हो जाती है, बाकी तो जितनी मर्जी देर लगा दो तो आपके नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। बट मुझे लगता है कि ये काम शायद आपकी राजनीति का सफर तय करने में, आपके राजनीति का रोड मैप बनाने में शायद कोई योगदान हो सकता है। और मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानूंगा अगर मैं आपके जीवन में थोड़ा भी परिवर्तन ला पाया तो, क्योंकि राजनीति में समस्याएं तो आती हैं और बहुत सारे सवाल होते हैं लोगों के मन में, मैं शुरुआत कैसे करूं। जैसे मैंने उसमें बताया फ्रंटल पॉलिटिक्स या बैक एंड पॉलिटिक्स, तो कई लोगों को कंफ्यूजन है कि फ्रंटल पॉलिटिक्स में जाऊं या बैक एंड में जाऊं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। बताने के बाद भी उनका नेचर उन, वो जज नहीं कर पा रहे हैं या उन्हें दोनों गुण लग रहे हैं, तो शुरुआत कैसे करी जाए। कई लोग नौकरी करते हैं तो वो सोचते हैं कि नौकरी के साथ राजनीति कैसे करूँ। कई लोग जो बिजनेस कर रहे होते हैं वो सोचते हैं कि आ, क्या मुझे बिजनेस बंद करना पड़ेगा, अगर मेरा बिजनेस ऐसा है जो ऑटो पायलट मोड पर नहीं आ सकता तो मैं राजनीति में कैसे एंटर करूं। कई लोग कहते हैं मैं अपने परिवार को कैसे कन्विंस करूं, मैं उन्हें नहीं समझा पा रहा हूं, लोगों को जोड़ नहीं पा रहा हूं अपने साथ, अपनी ग्रोथ के लिए काम कैसे करा जाए। राजनीति में अगर मैं फ्रंटल पॉलिटिक्स में जा रहा हूं तो कितने दिन पहले तैयारी करनी है, कितने लोग चाहिए होंगे, कितने लोगों की टीम चाहिए होगी, मैं टीम कैसे बनानी शुरू करूं, अभी लॉकडाउन के समय का उपयोग कैसे करूं, जब लॉकडाउन खुल जाएगा तो मैं किस तरह से लोगों के सामने आऊं कि लोगों को लगे कि हाँ वाकई ये व्यक्ति सफल हो सकता है राजनीति में, या ये वाकई राजनीति में कोई बड़ा परिवर्तन करना चाहता है। बहुत सारे सवाल हो सकते हैं। बूथ पर अगर जो लोग इलेक्शन लड़ने वाले हैं, बूथ लेवल मैनेजमेंट में कैसे काम करना है, पार्टी में टिकट कैसे मिलेगा, टिकट मिल गया है तो आ, कैसे आगे मुझे सर्वाइव करना होगा पार्टी में, अगर मान लीजिए मैं चुनाव हार चुका हूँ या हार जाता हूँ तो बार सिचुएशन ऐसी आती है कि इंसान राजनीति के लिए बना होता है, चाहता भी है राजनीति करे, लेकिन उसकी जिम्मेदारियाँ कुछ और होती हैं, प्रियोरिटीज़ कुछ और होती हैं। तो कैसे मैं अपनी प्रियोरिटी सेट करूँ? मुझे राजनीति में आना है तो किस उम्र में आ जाना चाहिए? यदि मैं यंग एज में आता हूँ तो मुझे क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान हो सकता है? यदि मेरी उम्र ज़्यादा हो गई है और अब मैं राजनीति में करियर बनाना चाहता हूँ तो कैसे बना सकता हूँ? तो इस तरह के सवाल रेगुलरली आते रहते थे, हम लोग जवाब भी देते थे, लेकिन आ, लोग बात करना चाहते हैं, लोग सुनना चाहते हैं, लोग मेरे मुँह से सुनना चाहते हैं और आ, लोग चाहते हैं कि एग्जैक्ट आंसर मिल जाए। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो भी सवाल हों उनके जवाब दिए जा सकें। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, वहाँ पर जो नंबर दिए गए हमारी टीम से बात करिए और कोशिश ये करेगी टीम कि आपकी सबकी मुझसे बात कराई जाए। पाँच दस पंद्रह मिनट का आपको समय चाहिए होगा, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये समय मिलेगा और जितनी मर्जी बार बात कर सकते हैं आप। ऐसा भी नहीं है कि एक बार ही बात करनी, जितनी मर्जी बार बात करिए ताकि मैं आपकी मदद कर सकूं। और सिर्फ पॉलिटिकल काउंसलिंग के लिए नहीं, अगर आपको बिजनेस काउंसलिंग भी लेनी हो, अगर आप कोई बिजनेस में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, नौकरी में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, फैमिली काउंसलिंग है, कोई और डाउट भी है तो उस पर भी सवाल कर सकते हैं। जितनी भी हमारी टीम की सामर्थ्य है, जितनी भी मेरी सामर्थ्य है, मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको गाइडेंस दे पाऊँ, आपके जीवन को कुछ सुधार पाऊँ या कुछ पॉजिटिव इनपुट दे पाऊँ। यदि मेरे कहने से, मेरे समझाने से कोई भी एक भी जीवन में आपके परिवर्तन आ जाता है तो मैं मानूंगा कि हाँ, वाकई मैंने कुछ किसी के जीवन को बदलने की कोशिश की, प्रयास किया। क्योंकि दोस्तों हम सबको कोशिश तो करनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ करेंगे कुछ तो होगा, कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा, एक्सपीरियंस हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं करेंगे तो बिल्कुल भी कुछ नहीं होने वाला है। तो इसलिए मैंने अपनी तरफ से पहल की है। तो आप में से जो साथी भी काउंसलिंग लेना चाहे पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट का, तो वो फ्री काउंसलिंग आपको मिल जाएगा और कोशिश करेंगे आपके मैक्सिमम डाउट क्लियर किए जाए। आज के लिए इतना ही। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, घर में रहें, लॉकडाउन का पालन करें और ऊपर वाले से दुआ करते हैं जल्दी भारत इस महामारी से बाहर निकलेगा और यकीनन हम जीतेंगे, यकीनन भारत सफल होगा, यकीनन हम सब इस महामारी से बाहर निकल के सफलतापूर्वक बाहर निकलेंगे। ऐसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।